हेलो मेरे प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का आज हमारे एम एस word की क्लास में। आज हम आपको सिखाने वाले हैं एम एस word के एक बेहतरीन फीचर्स के बारे में। जैसे कि आप, आपने अगर कभी भी एम एस word को चलाया होगा तो आपने देखा होगा कि एम एस word में एक टाइटल बार होता है। उस टाइटल बार के लेफ्ट साइड में कोने में एक बटन होती है। उस बटन के बाजू में आपको बहुत सारे शॉर्ट बटन मिलती हैं। आखिर उन बटनों का नाम क्या है, उसको हम किस नाम से जानते हैं, आखिर उसका काम क्या है, जो वहाँ पर बहुत सारे बटन होती है उनका काम क्या है, आज हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा देखिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा। चलिए हम एम एस word को ओपन करते हैं और हम आपको बताते हैं कि आखिर उसका मेन यूज क्या है, जो वहाँ पर बहुत सारे बटन हैं आखिर क्यों दिया गया एम एस word में, उसका हम यूज कब करें और कैसे करना चाहिए। चलिए हम एम एस word को ओपन करते हैं दोस्तों। जैसे कि आप लोग देख रहे होंगे मैंने एम एस word को ओपन कर लिया। ओपन करने के बाद देखिए एम एस word में ये जो पट्टी टाइटल बार है, टाइटल बार के लेफ्ट साइड में यहाँ पर तो मान लीजिए बटन है, ऑफिस बटन है। इस ऑफिस बटन के बगल में ये जो दिया गया इसका नाम क्या है, आखिर यहाँ पर क्या दिया गया है, आखिर क्यों दिया गया है, इसका यूज हम कैसे करें। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं इसका नाम है quick access toolbar. जो यहाँ पर दिया गया है इसको मतलब हम जानते हैं quick access toolbar के नाम से जानते हैं। इसका मतलब होता है, देखिए सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि quick access toolbar का मतलब क्या होता है। देखिए क्विक, क्विक का मतलब होता है किसी चीज़ को जल्दी करना, जल्दी करना, क्विक करना। एक्सेस मतलब चालू करना, टूल बार मतलब किसी भी टूल को बहुत जल्दी चालू कर लेना, उसी को हम बोलते हैं quick access toolbar. तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपको बहुत सारे टूल बार हैं, मतलब कि यहाँ पर बहुत सारे बटन हैं, ऑप्शन हैं। जैसे कि देखिए एम एस word में जितने भी फीचर हैं, जैसे होम टैब हो गया, इंसर्ट टैब, पेज लेआउट, जितने भी टैब हैं और जितने भी टैब में ऑप्शन है, इन सभी ऑप्शन को, किसी एक ऑप्शन को हम अपने quick access toolbar में इसको ऐड कर सकते हैं। देखिए quick access toolbar का यूज हम तब करते हैं जब कोई ऑप्शन ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और उस ऑप्शन को हमको यूज करने के लिए हमको बार-बार कहीं जाना पड़ता है। तो हम क्या करते हैं कि उस ऑप्शन को हम अपने टूल बार में रख लेते हैं और बहुत जल्दी उसको चालू कर सकते हैं। जैसे कि समझिए, जैसे कि कोई एक लाइब्रेरी है, अब लाइब्रेरी से अगर आपको कोई बुक रीड करना है, कोई बुक या किताब आपको पढ़ना है, तब आप क्या करते हैं कि वहाँ पर जाके कोई आप जो इम्पोर्टेंट बुक है उसको आप अपने केबिन में रख लेते हो, अपने रूम में, फिर आप उसको स्टडी करते हो। सेम उसी तरह मतलब कि कहा जाए जितने भी ऑप्शन है ये सब एक लाइब्रेरी है और इन लाइब्रेरी से किसी भी ऑप्शन को उठा के हम यहाँ पर अपने quick access toolbar में रख सकते हैं ऑप्शन को, और उसको हम बहुत जल्दी चालू कर सकते हैं। मतलब किसी एक ऑप्शन को आप जितना चाहो उतना ऑप्शन आप यहाँ पर ऐड कर सकते हो मेरे दोस्त। तो चलिए हम सीखते हैं कि जो यह है quick access toolbar, इसमें हम किसी भी ऑप्शन को, किसी टूल को ऐड कैसे करें व रिमूव कैसे करें। तो चलिए यहाँ पर आप थोड़ा ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर आपको कुछ एक ट्रायंगल मिल रहा है। जैसे आप ट्रायंगल से क्लिक करेंगे, ट्रायंगल में लेफ्ट बटन से, तो यहाँ पर आपको कुछ बटन दे रहा है, मतलब यहाँ पर कुछ ऑप्शन है। इन ऑप्शन को आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर देखिए ओनली तीन ऑप्शन चालू है, तो यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन शो कर रहा है। पहला ये आपका सेव का हो गया और अंडू हो गया, रीडू हो गया। और इनके अलावा कुछ और ऑप्शन है, इनको भी आप, जैसे मैंने न्यू में क्लिक किया, यहाँ पर देखिए न्यू ऑप्शन ऐड हो गया। तो यहाँ से भी आप बहुत सारे ऑप्शन को ऐड कर सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए यहाँ पर तो बहुत ही कम ऑप्शन है, आपको और मतलब कहा जाए और दूसरा ऑप्शन, जैसे अगर आपको प्रिंट का और प्रिंट का यहाँ पर ऐड करना है, तो देखिए यहाँ पर प्रिंट तो नहीं है, तो उस प्रिंट ऑप्शन को हम कैसे ऐड करें, ये सब मैं आपको जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए हम समझते हैं। तो थोड़ा आप जब नीचे आएंगे तो यहाँ पर देखिए दोस्तों एक ऑप्शन है मोर कमांड का। जब इसमें क्लिक करेंगे, मोर मीन्स होता और, और ज़्यादा। मैंने क्लिक किया मोर में, जैसे ही क्लिक करेंगे एक डायलॉग बॉक्स ओपन होगा, जहाँ पर आप लोग देख रहे होंगे ये डायलॉग बॉक्स है। जहाँ पर आपको यहाँ पर देखेंगे दोस्तों तो यहाँ पर आपको बहुत सारे बटन मिलेंगे। अभी तो यहाँ पर जो बटन है ओनली जो पॉपुलर कमांड है, जो सबसे ज़्यादा यूज होते हैं उनके नाम है। लेकिन अगर आपको और ज़्यादा चाहिए तब यहाँ पर ट्रायंगल में क्लिक करिए, यहाँ पर आपको पॉपुलर हो गया, ऑल कमांड हो गया, सभी आपको टैब मिलेंगे। जिस भी टैब से जिस भी ऑप्शन को आप मतलब वहाँ पर क्विक एक्सेस में रखना चाहते हैं रख सकते हैं मेरे दोस्तों। जैसे कि मान लीजिए यहाँ पर मैंने क्लिक किया ऑल कमांड में, जैसे ऑल कमांड में क्लिक करेंगे तो इस यहाँ पर आपको जितने भी computer के अंदर ऑप्शन है सभी यहाँ पर आपकी आ जाएंगे और यहाँ से किसी ऑप्शन को ऐड कर सकते हैं। तो मैं क्या करता हूँ कि मैं यहाँ से ऑफिस मेनू में क्लिक करता हूँ। देखिए जो आपकी बटन हो गई, ऑफिस बटन हो गई, इस बटन के अंदर जो ऑप्शन है आपको यहाँ पर शो करेंगे। तो मैं यहाँ से प्रिंट ऑप्शन को उठाता हूँ। चलिए यहाँ पर देखिए प्रिंट ऑप्शन है, मैंने क्लिक किया। जैसे ऑप्शन में क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको देखना है कि यहाँ पर कुछ ऑप्शन है, एक ऐड का है, एक रिमूव का है। तो हमको पहले ऐड करना है। जैसे हम ऐड में क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो बॉक्स है, इस बॉक्स में नाम वो जो आपने प्रिंट ऑप्शन इसमें ऐड हो जाएगा। इसी तरह आपको जो जो ऑप्शन ऐड करना है क्विक एक्सेस में, आपको बस क्या करना है, उसमें क्लिक करना है। जैसे कि मान लीजिए मैंने ओपन में क्लिक किया और मैंने यहाँ से ऐड कर दिया, ओपन भी आ गया। मतलब यहाँ पर ऑप्शन आप ऐड करने के बाद इनको रिमूव भी कर सकते हैं। रिमूव कैसे करेंगे, जो भी करना हो रिमूव, तो क्लिक करिए और ये रिमूव ऑप्शन है, क्लिक कर देंगे, रिमूव हो जाएगा। इतना करने के बाद चलिए मैं कुछ और ऑप्शन ऐड कर देता हूँ। चलिए मैं यहाँ से क्लिक करता हूँ और मैं होम टैब में जाता हूँ। मैंने क्लिक किया होम टैब में। अब यहाँ पर सभी होम टैब के ऑप्शन है। जैसे यहाँ पर एक ऑप्शन चेंज का इसका मैंने क्लिक किया और इसको भी मैंने ऐड कर दिया। इसी तरह कुछ और ऑप्शन, जैसे मान लीजिए यहाँ पर बॉर्डर का ऑप्शन है, मैंने क्लिक किया और इसको भी ऐड कर दिया। बोल्ड का ऑप्शन है, बोल्ड में क्लिक किया, इसको भी ऐड कर दिया। आप जितना चाहो उतना यहाँ पर ऐड कर सकते हो।
इतना करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर एक नीचे बटन ओके बटन है, आपको ओके ओके में क्लिक कर देना है। जैसे आप ओके में क्लिक करेंगे, आप थोड़ा यहाँ पर देखेंगे quick access toolbar में यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन आ चुके हैं। अब जैसे आपको इसी पेज को प्रिंट करना है तो बस यहाँ से जाके प्रिंट ऑप्शन में क्लिक कर दीजिए, प्रिंट का डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा, ओके कर दो, प्रिंट हो जाएगा। मतलब किसी ऑप्शन को बहुत जल्दी एक्सेस कर लेना, चालू कर लेना, तब हम इस टूल बार का यूज करते हैं, quick access toolbar का। जैसे अगर quick access toolbar का जो लोकेशन है इसको अगर आपको यहाँ से हटा के यहाँ पर रखना है, तब इसका लोकेशन हम हटा भी सकते हो। कैसे? आपको यहाँ पर क्लिक करना है, यहाँ पर एक ऑप्शन है शो बिलो द रिबन, जैसे क्लिक करेंगे शो बिलो द रिबन, ये आपका जो रिबन है यहाँ पर आ जाएगा। अगर इससे फिर ऊपर ले जाना है तब फिर से क्लिक करिए, अब यहाँ पर ऑप्शन है show above the ribbon, above ऊपर चला जाएगा। यहाँ पर कुछ और ऑप्शन है, यहाँ पर देखिए एक लिखा है मिनिमाइज द रिबन, जैसे इसमें क्लिक करेंगे तो जो आपके होम टैब का जो ग्रुप बार पट्टी था वो मिनिमाइज हो जाएगा। उसे फिर से लाना है तब यहाँ पर जाइए, इसमें क्लिक कर दीजिए तो फिर से आपका देखिए मिनिमाइज आ जाएगा। तो इस तरह आप इसको ग्रुप बार पट्टी को भी हटा सकते हैं। अब मान लीजिए किसी ऑप्शन को आपको quick access toolbar से हटाना है, तब क्या करेंगे, उसके लिए आपको यहाँ से फिर से जाइए और यहाँ से इसमें क्लिक करिए मोर कमांड में, जाने के बाद फिर से वही डायलॉग बॉक्स आ जाएगा। जैसे कि मान लीजिए हमको इस चेंज कैश को हटाना है, क्लिक करो रिमूव, बॉर्डर सेटिंग को हटाना है क्लिक करो रिमूव, और यहाँ से ओके कर दो। अब देखिए दो ऑप्शन आपके हट गए यहाँ से। इस तरह किसी ऑप्शन को आप क्विक एक्सेस से हटा भी सकते हैं और रख सकते हैं। और यहाँ पर जब जाते हैं दोस्त, यहाँ पर आप, आप लोग जब यहाँ पर जाते हैं तो यहाँ पर अगर आपको किसी ऑप्शन को शॉर्टकट के रूप में रखना है तब वो भी आप काम कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पर एक ऑप्शन है कीबोर्ड शॉर्टकट, कस्टमाइज में क्लिक करिए। इसके बाद आपको यहाँ पर देखिए बहुत सारे ऑप्शन, जैसे मान लीजिए मैंने, मैंने फाइल मेनू में क्लिक किया तो यहाँ पर आपको फाइल मेनू के ऑप्शन आ गए। तो जैसे मान लीजिए मैंने बोल्ड करना है, बोल्ड बॉर्डर ऑल करना है, तो मैंने क्लिक किया। अब क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको कोई न्यू शॉर्टकट की बना लेना है। जैसे मैंने सी प्रेस किया, सी प्रेस करने से कुछ नहीं होगा, आपको कंट्रोल के साथ कुछ देना पड़ेगा। मैंने कंट्रोल के साथ सी दिया और यहाँ से असाइन करके ओके कर देंगे। जब हम कंट्रोल सी करेंगे तो बॉर्डर ऑल होगा। लेकिन दोस्तों आपको पता होगा कि कंट्रोल सी से कॉपी होता है, तो अगर हम ये कमांड दे देंगे तो कंट्रोल सी से कॉपी नहीं होगा, उसका कमांड बदल जाएगा। तो आप कोई दूसरा दीजिए, जैसे मैं देता हूँ आल्ट कंट्रोल सी दबा के, तो मतलब अब यहाँ पर मैंने कमांड दे दिया है आल्ट कंट्रोल सी, मतलब मैंने आल्ट कंट्रोल को दबा लिया, फिर से प्रेस किया तो ऑटोमेटिक यहाँ पर लिख गया। अब मैंने यहाँ से असाइन किया और इसको क्लोज किया, और यहाँ से मैंने ओके कर दिया। अब देखिए दोस्तों, अगर इसमें आपको बॉर्डर लगाना है तब क्या करिए, सेलेक्ट करिए और आल्ट कंट्रोल सी को दबा दीजिए, इसमें देखिए बॉर्डर लग गया। तो इस तरह किसी भी ऑप्शन को आप मतलब कहा जाए शॉर्टकट के रूप में भी बना सकते हैं, प्लस आप यहाँ पर quick access toolbar में भी रख सकते हैं। तो I hope दोस्तों आपको quick access toolbar समझ में आ गया होगा। मैंने आपको बहुत बढ़िया तरीके से quick access toolbar का मतलब समझा दिया हूँ कि मतलब किसी भी ऑप्शन को बहुत जल्दी चालू करना, तब हम quick access toolbar का यूज करते हैं। तो thank you friends.